रूद्धराक्ष विबिन मुख्यों में उपलब्ध होते हैं एक से लेकर 21 मुख्य तक इनमे से एक खास प्रकार है गरनेश रूद्राक्ष जो भगवान गरनेश को समर्पित है योरुद्राक्ष समर्द्धी और मानसिक शांत्र प्रदान करने के लिए जाना जाता है योरुद्राक्ष विशीश रूप से बुद्ध ग्रह से जोड़ा हुआ है माना जाता है कि इसे पूजा करने से समर्द्धी सुख की प्राप्ती होती है इसे पहनने से बुद्धी और ध्यान में वृद्धी होती है और यह रुद्राक्ष खास कर उन लोगों के लिए फाइदे मंद होता है जो मांसिक शांती और समर्पन की तलाश में रहती है गनेश रुद्राक्ष को पहनने से पहले उसे शुद्ध जल से धूले और फिर थोड़े से दूद में डुपो कर साफ करें रुद्राक्ष को स्थापित करने के से पहले भगवान गनेश की पूजा करें इसके लिए गनेश की चित्रिया मूर्ती के सामने दीपक जलाएं और उन्हें पुश्पर्कित करें अब लोगों बताते हैं कि रुद्राक्ष भगवान सिव में धुल जीण में लाभ है रुद्राक्ष जो है तो जिसमें गडेश रुद्राक्ष हुई आता है जो हुआ सिधारन करने से अज्यात सत्तों दूर होते हैं जिन बच्चों का पढ़ाय लिखाए में मन नहीं लगता है वो लोग गड़ेश रुद्राक्ष पहन सकते हैं और गड़ेश रुद्राक्ष भगवान गड़ेश जी का बहुती सुभ और बहुती क्री फल है और गड़ेश रुद्राक्ष जो भी लोग बच्चों को पहनाते हैं उनकी बुद्धी में विकास होता है और जिनका व्यपार कारिक कम चलना हो वो गड़ेश रुद्राक्ष प झाल झाल